हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है Magnet Brains Hindi पर। मेरा नाम है अरुण और हम लोग अभी तक बात कर रहे हैं समांतर श्रेणी, गुणोत्तर श्रेणी नाम का जो अध्याय है जिसे आप अनुक्रम तथा श्रेणी कहते हैं उसके बारे में। वैसे आप सभी विद्यार्थियों को पता है कि मैग्नेट ब्रेन्स आपको जो भी पढ़ाता है, जो कुछ भी पढ़ाता है, मतलब पढ़ाता तो सारा ही है, कक्षा छह से लेकर बारहवीं तक इसमें आपको कोई भी चीज़ छूटी नहीं है। जो कुछ पढ़ाया जाता है वो पूरी तरह से मुफ्त है। इसके लिए आपको किसी भी व्यक्ति को कोई पैसा देने की आवश्यकता नहीं है, ना ही आपको कोई चार्ज आपसे कोई मांगने वाला है। तो बस आपको एंजॉय करना है, पढ़ना है, सीखना है बहुत कुछ, हमारी यही आपसे उम्मीद है। चलिए शुरुआत करते हैं अनुक्रम तथा श्रेणी नाम के अध्याय में विविध उदाहरणों के बारे में। चैप्टर फिनिश हो चुका है और बहुत खतरनाक खतरनाक सवाल आपके सामने यहाँ मिलने वाले हैं, जैसे कि पहला ये उदाहरण है, किसी समांतर श्रेणी का पीवा, क्यूवा, आरवा तथा एसवा पद गुणोत्तर श्रेणी में है। ये कौन सी बात है? उसके बाद दिखाइए कि P minus Q, R minus S और Q minus R और R minus S भी गुणोत्तर श्रेणी में होंगे। दिख रहा है? पहले सवाल को समझो। एक समांतर श्रेणी है, ठीक है, तो हमने माना कि एक समांतर श्रेणी है, ठीक है, उसका प्रथम पद माना समांतर श्रेणी का प्रथम पद ए, सर्वांतर जो है वो डी है, या डी, हाँ ठीक है, सर्वांतर डी है। इतना क्लियर है। अब उस समांतर श्रेणी का पीवा पद आप किस तरह लिखने की कोशिश करेंगे? तो अगर इस समांतर श्रेणी का पीवा पद लिखा जाए जिसे एपी कहा जाएगा तो A plus P minus one D. अगर इसी समांतर श्रेणी का क्यूवा पद लिखा जाएगा तो A plus Q minus one D, है ना, ठीक है। और उसके बाद उसके बाद आरवा पद तो ए आर बराबर A plus R minus one D, और एसवा पद ए एस बराबर A plus S minus one D. और ये जो है ना, ये चारों के चारों जीपी में है। जीपी में मतलब जो पीवा पद है, आर मतलब क्यूवा, आरवा, एसवा पद जो है वो जीपी में है। इसका मतलब ये है कि A P, A Q, A R, A S GP में है। काय में है सर जी? ये जीपी में है। बात इतनी सी है बस। तो अब आपको ये देखना है कि अगर ये जीपी में है तो क्या होगा। एक काम करते हैं, अपन चार क्रमागत पदों को लेते हैं जो जीपी में है, उनसे समझने की कोशिश करते हैं। इन्हें अपन ने समीकरण एक, समीकरण दो, समीकरण तीन और समीकरण चार कह दिया है।
आपको क्या बोला है कि ये तो समांतर श्रेणी में है, लेकिन जो उस समांतर श्रेणी का पीवा क्यूवा और आरवा पद है वो जीपी में है, मतलब A P A Q A R और जीपी में है। तो इस जीपी का प्रथम पद अपन आर या प्रथम पद अल्फा और सर्वानुपात आर मान लेते हैं, ठीक। तो क्या मैं लिख सकता हूं कि जो एपी होगा वो होगा अल्फा गुणा आर की घात पी माइनस एक, यही होगा अल्फा गुणा आर की घात पी माइनस एक। और एक काम करते हैं ना, अब चूंकि ये चारों जीपी में है तो मैंने कहा कि एक काम, बढ़िया सा काम ये कि इसे अपन अल्फा मान लेते हैं, अपन इन्हें चार पद मान लेते हैं। ये अल्फा है तो अगला पद कौन सा होगा, ए क्यू। ए क्यू कितना होना चाहिए, ए क्यू चूंकि जीपी में है तो ए क्यू इससे एक ज्यादा अल्फा आर होना चाहिए, हाँ जी। उसके बाद ए पी या ए आर अल्फा आर का वर्ग होना चाहिए। अच्छा यार यहां थोड़ी समस्या होगी तो इसको आर की जगह मैं बीटा लिख देता हूं, क्योंकि आर प्रश्न के अंदर है तो अपन दो दो आर रख के कंफ्यूज करेंगे खुद को भी और चेक करने वाले सर को भी। अल्फा बीटा का घात दो और ए एस जो होगा वो अल्फा बीटा की घात तीन होगा। ये चारों जो संख्याएं हैं वो समांतर श्रेणी में है, है ना, मतलब ये चारों ये चारों जो है वो गुणोत्तर श्रेणी में आ चुकी है। अगर ये चारों गुणोत्तर श्रेणी में आ चुकी है तो अब मेरी बात ध्यान से सुनो, चूंकि ये चारों गुणोत्तर श्रेणी में है तो क्या आप ये बात बोल सकते हैं, आपको चाहिए P minus Q, Q minus R और R minus S, ठीक है। तो इन दोनों का अनुपात, इन दोनों का अनुपात और इन दोनों का अनुपात बराबर है क्या? चूंकि जीपी में है, ध्यान से देखिए, चूंकि चूंकि ये एपी ए सब जीपी में है तो क्या ए क्यू बटा एपी, ए क्यू बटा एपी, ए क्यू बटा एपी बराबर होना चाहिए ए आर बटा ए क्यू बराबर होना चाहिए ए एस बटा ए आर। मतलब देखिए, इसको इससे भाग दोगे तो एक अनुपात आएगा जो बीटा के बराबर है, इसको इससे भाग दोगे तो भी बीटा के बराबर अनुपात, इसको इससे भाग दोगे तो भी बीटा के बराबर अनुपात। ये तीनों बराबर होने चाहिए। प्रश्न को आप समझ सकते हैं सीधा सीधा। तो एपी बटा ए क्यू या ए क्यू बटा एपी, ए आर बटा एपी और उसके बाद ए एस बटा ए क्यू आर, ये सभी के सभी बराबर हैं। ठीक है सर, तो क्या कर सकते हैं यार, हमने क्या बोला, हमने ये बोला कि अगर ये चारों के चारों जीपी में है और चारों बराबर हैं तो ए क्यू की जगह अपन ये लिख सकते हैं। क्या मैं ए क्यू की जगह लिख सकता हूं A plus Q minus one D, A P की जगह A plus P minus one D, A R की जगह A plus R minus one D और यहां A plus S minus one D.
लेकिन लेकिन ऐसा करते समय कैलकुलेशन थोड़ा भयंकर हो सकता है। चलिए शुरुआत करते हैं, जो होगा सो देखा जाएगा। हमने लिखा a plus P minus one D, मैंने क्या लिखा है, a plus Q minus one D यहां पर, तो ये बचा a plus Q minus one D बटा a plus P minus one D बराबर होना चाहिए a plus R minus one D के बराबर, और a plus Q minus one D, यहां पर ए क्यू आएगा, पी नहीं आएगा। तीसरा जो पद है आर को क्यू से भाग देना पड़ेगा, तो क्यू माइनस वन डी बराबर a plus S minus one D और a plus R minus one D के बराबर। इतना है कुछ ये। अब एक चीज होती है कॉम्पोनेंडो एंड डिविडेंडो, उसका प्रयोग यहां बहुत खूबसूरती के साथ करना पड़ेगा। अगर तीन अनुपात बराबर हैं तो आप तीनों अनुपात में एक को घटा सकते हैं, एक को जोड़ सकते हैं, वो भी आपस में बराबर ही होंगे। अगर तीन अनुपात बराबर है तो आप तीनों अनुपातों को आपस में जोड़ सकते हैं, मतलब सब में एक एक जोड़ दो चलेगा, सब में एक एक घटाओगे वो भी चलेगा। तो आपने क्या किया, सारे अनुपातों में एक एक का जोड़ घटाव कर दिया। पहले क्या करोगे, a plus Q minus one D में बटा a plus P minus one D में बराबर है किसके, a plus R minus one D बटा a plus Q minus one D बराबर किसके होना चाहिए, a plus S minus one D और a plus R minus one D के। आपने इन तीनों में एक एक का घटाव कर दिया। यहां पर आपने एक घटा दिया, यहां पर भी एक घटा दिया, यहां पर भी एक घटा दिया, उसके बाद आपने लघुत्तम ले लिया। लघुत्तम ले लिया तो क्या मिला उसको बड़े गौर से सोचिए। ऊपर क्या मिलेगा, मैं एक को हल कर देता हूं, बाकी आप ऑटोमेटिक समझ जाओगे। अगर मैं लघुत्तम लूंगा ऊपर तो a plus Q minus one D minus a plus P minus one D और ये बचेगा a plus P minus one D. ऐसा करने से ऐसा करने से आपके पास सीधा सीधा यहां पर बचेगा a से a गया, QD से PD बच जाएगा और उसके बाद D से D चला जाएगा, तो अंश में Q minus P D बच जाएगा। क्या बचेगा अंश में, अगर इसे लघुत्तम लेने के बाद सरल करोगे तो बचेगा Q minus P गुणा D।
ऐसा कुछ बटा a plus P minus one D बराबर, यहां पर बचेगा r minus Q D बटा a plus Q minus one D बराबर, बराबर किसके, a plus या a से a चला गया, आपके सामने बचेगा आ, s minus R D बटा a plus R minus one D के बराबर। इसे मान लेते हैं कोई संख्या k। क्या आप मेरी बात समझ चुके हैं? अगर समझ चुके हैं तो आगे सोचो क्या होगा। देखो क्या मतलब, इनको लघुत्तम लोगे ना तो ए से ए कट जाएगा, डी से डी कट जाएगा, आर माइनस क्यू डी बचेगा और यहां पर एस माइनस आर डी बचेगा। लघुत्तम वाला भाग आपका है। अब ये a plus P minus one जो डी था, इसको गौर से देखो, a plus P minus one D जो है वो ए पी है और ए पी को आपने अल्फा माना था प्रश्न में, तो अपन इसे लिख सकते हैं कि ये ऐसा मिला सर q minus one या q minus P D बटा अल्फा बराबर r minus Q D A plus Q D है ना, a plus Q minus one D, इसे अपन ने माना था अल्फा गुणा बीटा, तो इसे लिख दिया अल्फा गुणा बीटा बराबर s minus R D बटा a plus R minus one D, A plus R minus one D A R के बराबर, जो कि अल्फा गुणा बीटा की घात दो है, तो ये अल्फा गुणा बीटा की घात दो बराबर के के बराबर। ठीक, अब अपन वन बाय वन तीनों को हल करते हैं। इन दोनों को इसके बराबर रखा तो क्या मिलेगा, Q minus P D बटा अल्फा बराबर K, है ना। तो देखो इसको सॉल्व करूंगा तो क्या मिलेगा, Q minus P बराबर K बटा D alpha. ठीक ठीक, अगर R minus Q D बटा अल्फा बीटा को लिखूंगा तो ये भी K के बराबर, चूंकि तीनों अनुपात है तो तीनों किसी K संख्या के बराबर होना चाहिए, तो अगर तीनों K के बराबर तो ये भी K के बराबर। यहां से आप लिख सकते हैं कि Q minus P जो है वो K alpha बटा D तो है पर साथ में बीटा भी है, ये बीटा उधर पहुंच जाएगा ना, ये K alpha बटा D है। ठीक, उसके बाद उसके बाद S minus R D साथ में अल्फा बीटा का वर्ग बराबर K, जिससे पता चलता है कि S minus are जो है वो K alpha बटा D तो है पर साथ में बीटा का वर्ग है। अब इन तीन संख्याओं को बड़े गौर से देखिए, कौन कौन सी तीन संख्याएं? तीन संख्या में संख्या नंबर एक, संख्या नंबर दो और संख्या नंबर तीन, एक, दो और तीन।
P minus Q K alpha बटा डी है, Q minus P जो है, Q minus या Q minus P नहीं, R minus Q है ये, R minus Q, R minus Q है वो K alpha बटा D में बीटा का गुणा करने से आया। S minus are है वो K alpha बटा D में एक और बीटा का गुणा करने से आया। मतलब ये जो संख्या है K alpha बटा D, K alpha बटा D गुणा बीटा और K alpha बटा D गुणा बीटा का वर्ग, ये तीनों के तीनों जीपी में है। जहां पहला पद K alpha बटा D है, उसमें R का गुणा किया मतलब बीटा का गुणा किया, फिर बीटा का गुणा किया, तो चूंकि ये तीनों संख्याएं जीपी में है इसीलिए मैं कह सकता हूं कि Q minus P, R minus Q और S minus R GP में है। यही कहानी फिनिश है, बस इतनी सी है, डन। तो इतनी सी बात है। और एस में थोड़ा कैलकुलेशन यहां पर भारी है, पर मुझे उम्मीद है कि कैलकुलेशन को आप आसानी से समझ लेंगे। अगर एनसीईआरटी में इसको सरल तरीके से आपको दिया है, मतलब छोटे से रूप में दिया है, तो वहां उनने इस कैलकुलेशन को सीधा ये लिख दिया है। थोड़ा कैलकुलेटिव पार्ट हमें समझना पड़ेगा, इसीलिए अपन आराम आराम से एक एक स्टेप को इलेबोरेट करते हुए कर रहे हैं। अगर यहाँ पर आपको कोई दिक्कत है तो आप कमेंट कर सकते हैं, नहीं है तो भी कमेंट कर सकते हैं कि पूरा हमें समझ में आया है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ, प्रश्न नंबर दो या प्रश्न नंबर 22, मतलब विविध उदाहरण का दूसरा सवाल। प्रश्न है कि अगर ए बी सी गुणोत्तर श्रेणी में है तथा ए की घात एक बटा एक्स, बी की घात एक बटा वाई, सी की घात एक बटा जेड तीनों बराबर है, तो सिद्ध कीजिए कि एक्स वाई जेड समांतर श्रेणी में है। ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। आपको बोला है कि एबीसी गुणोत्तर श्रेणी में है, अगर तीन संख्याएं गुणोत्तर श्रेणी में होती है तो बी का वर्ग ए गुणा सी होना चाहिए। ठीक है, अगर एबीसी एबीसी गुणोत्तर श्रेणी में है तो साथ में आपको जो दिया है अब अपन उस पर बात करते हैं, क्या दिया गया है उसको देखो। ए की घात एक बटा एक्स, बी की घात एक बटा वाई, सी की घात एक बटा जेड। अब आप पहले इन दोनों को लिखो, ए की घात एक बटा एक्स बराबर बी की घात एक बटा वाई, इसे समीकरण एक नाम दे सकते हैं। एक काम कीजिए, आप दोनों साइड ना एक्स एक्स घात बढ़ा दीजिए, मतलब आप क्या कीजिए, ए की घात एक बटा एक्स की भी घात एक्स कर दीजिए और बी की घात एक बटा वाई की घात भी एक्स कर दीजिए। ऐसा करने से यहां एक्स तो एक्स कट जाएगा, ए बचेगा बी की घात एक्स बटा वाई, इसके बराबर, बिल्कुल सही है। और अगर इन दोनों को बराबर भी करेंगे, इसे अपन ने समीकरण दो नाम दे दिया, अगर मैं इन दोनों को बराबर करूंगा, b की घात एक बटा y बराबर c की घात एक बटा z, हमने दोनों साइड c की घात या घात z कर दी, मतलब c को आजाद करना, जैसे यहां a को आजाद किया तो आपको c मिलेगा b की घात z बटा y, ये आपका तीसरा रिजल्ट है। दोनों साइड आपने z z घात कर दी। अब पहली, पहले में जहां a है वहां ये रख दो, जहां c है वहां ये रख दो। मतलब आप क्या करो, एक, दो एवं तीन से जो b का वर्ग है वो हुआ b की घात x बटा y गुणा b की घात z बटा y। यही होगा ना, a की जगह b की घात x बटा y, c की जगह b की घात z बटा y। अगर मैं यहां से b का वर्ग बराबर b की घात x बटा y प्लस z बटा y करूं तो यहां से b का जो वर्ग है वो b की घात x प्लस z बटा y आ जाएगा। और चूंकि b की दो घातें बराबर है, इसका मतलब दोनों आपस में बराबर होनी चाहिए, या फिर दो y बराबर x प्लस z। अगर बीच वाली संख्या का डबल आपस की दोनों संख्याओं का योग है, तब मैं कह सकता हूं कि x, y और z जो है वो एपी में है, मतलब समांतर श्रेणी में है। अगर तीन संख्याएं a, b और c समांतर श्रेणी में है तो दो b बराबर a प्लस सी। अगर तीन संख्याएं a, b, c गुणोत्तर श्रेणी में है तो b का वर्ग बराबर a प्लस सी होना चाहिए। आपके सामने यही कॉन्सेप्ट था, यही सवाल था प्रश्न नंबर 22 में या उदाहरण नंबर 22 में। बात करते हैं उदाहरण नंबर 23। सरल सवाल था, इसमें कोई चिंता की बात नहीं थी। तेईसवां जो प्रश्न है वो शायद आपको रुलाएगा, नहीं रुलाएगा। देखो, यदि ए, बी, सी, डी तथा पी विभिन्न वास्तविक संख्याएं हैं और इस प्रकार है कि ए का वर्ग बी का वर्ग प्लस सी का वर्ग पूरे का पूरा पी के वर्ग के साथ गुणा है, माइनस दो ए माइनस दो गुणा A B plus B C plus C D फिर पी के साथ गुणा है, प्लस बी का वर्ग प्लस सी का वर्ग प्लस डी का वर्ग या तो शून्य है या शून्य से छोटा है, तो दर्शाइए कि ए बी सी तथा डी गुणोत्तर श्रेणी में है। अब देखो यार, आपको जो दिया है ना वही सबसे जरूरी है यहां पर। ए का वर्ग प्लस बी का वर्ग सी का वर्ग पूरे में पी का गुणा है। ये सारी संख्याएं ए बी सी डी और साथ में पी वास्तविक संख्याएं हैं, मतलब कोई भी संख्या काल्पनिक नहीं है या सम्मिश्र नहीं है।
प्लस बी का वर्ग सी का वर्ग और डी का वर्ग। सुनो आप ध्यान से, पी को अंदर गुणा करो तो क्या मिलेगा, ए का वर्ग पी प्लस बी का वर्ग पी प्लस सी का वर्ग पी, और ये दो और पी को इनमें गुणा भी कर दो तो माइनस दो ए बी पी प्लस दो बी सी पी प्लस दो, या दो नहीं प्लस नहीं माइनस सब जगह, क्योंकि माइनस का चिन्ह बाहर था, माइनस दो C D P plus B का वर्ग प्लस सी का वर्ग प्लस डी का वर्ग या तो शून्य है या शून्य से छोटा है। अब मैं जो करने वाला हूं उसे बड़े ध्यान से देखना। ए का वर्ग पी, इसे इसे और वहां से बी के वर्ग को पास पास लिख दो, माइनस दो ए पी, इसको ऐसे लिखकर बी अलग लिख दिया, मतलब ए और पी को पास में लिख के बी को अलग लिख दिया, प्लस बी का वर्ग। उसी तरह बी का वर्ग पी, अच्छा बी का वर्ग पी है और यहां से अच्छा पी का वर्ग है ना ये भी, तो यहां पर पी का वर्ग है, यहां पर भी पी का वर्ग, पी का वर्ग, पी का वर्ग, तो ये भी पी का वर्ग, ये भी पी का वर्ग, माइनस दो बी गुणा पी साथ में सी प्लस सी का वर्ग प्लस सी का वर्ग पी का वर्ग माइनस दो सी का वर्ग पी का वर्ग है तो अपन ने सीपी को पास में लिख दिया और लिख दिया बी को बाहर या डी को बाहर, यहां पर डी है तो डी को बाहर और साथ में डी का वर्ग। फिर से बता देता हूं क्या किया है मैंने, इसको इसके साथ और इसके साथ करके लिखा है। यहां ए बी पी था तो अपन ने ए पी को साथ में लिख दिया, बी को बाहर लिख दिया, मतलब अंदर ब्रैकेट से बाहर। फिर इसका गुणा या इसका जोड़, इसका जोड़ और इसका जोड़, इन तीनों को साथ में लिख दिया। यहां बी का वर्ग पी का वर्ग, और यहां से जो था ना बी पी को साथ में लिख दिया, सी को अलग लिख दिया, माइनस दो तो ठीक है, और उसके बाद सी का वर्ग। बाकी जो बच गया ये वाला, ये वाला और ये वाला, इनको भी पास में लिख दिया। तो सी सी का वर्ग पी का वर्ग माइनस दो सी डी पी, तो सी पी को पास में लिख के डी को बाहर और डी का वर्ग। क्या आपको यहां से a plus B plus C या ए माइनस बी का वर्ग जैसा कुछ दिख रहा है? मैं आपको फिर से इसे बता देता हूं थोड़ा सा अच्छे तरीके से। क्या ये ए पी का वर्ग माइनस दो ए पी गुणा बी प्लस बी का वर्ग दिखा दिखा, प्लस क्या ये बी गुणा पी का वर्ग माइनस दो B P C plus C का वर्ग प्लस सी पी माइनस दो सी पी D plus D का वर्ग, ऐसा कुछ होना चाहिए। तो क्या ये a का वर्ग माइनस दो ए बी प्लस बी का वर्ग, a का वर्ग माइनस दो ए बी प्लस बी का वर्ग, a का वर्ग माइनस दो ए बी प्लस बी का वर्ग, तो क्या इसे ऐसा लिखा जा सकता है कि ये ए पी माइनस बी पूरे का वर्ग है प्लस ये बी पी माइनस सी पूरे का वर्ग है प्लस ये सी पी माइनस डी पूरे का वर्ग है और ये शून्य तथा शून्य से छोटा है। हमने जो दिया था ना उसे ही कुछ अलग तरह से अरेंज कर कर पूर्ण वर्ग के रूप में लिखा है। जो दिया था उसे ही, हमने इसमें कुछ भी स्पेशल नहीं किया है, जो दिया था उसे पूर्ण वर्ग में लिखा है। अब जो दिया था अगर उसे पूर्ण वर्ग में लिखा है तो आगे की कहानी सोचो, AP minus B, BP minus C और सीपी माइनस डी। तो मैं लिखता हूं कि मैंने जो निकाला है वो ऐसा है, एपी माइनस बी का वर्ग प्लस बीपी माइनस सी का वर्ग प्लस सीपी माइनस डी का वर्ग या तो शून्य है या शून्य से छोटा है। अब प्रश्न के पहले भाग पर पहुंचो। ए बी सी डी तथा पी भिन्न वास्तविक संख्याएं हैं और अगर कोई वास्तविक संख्याएं हैं तो वास्तविक संख्याओं को दूसरी वास्तविक संख्या से गुणा करना, जैसे ए का पी में गुणा हुआ है, माइनस कोई अगली संख्या घटाना जैसे बी को घटाया है, उसका वर्ग करने पर किसी भी वास्तविक संख्या का मतलब ये सारी की सारी वास्तविक संख्या है, दो वास्तविक संख्याओं को गुणा करने से, जोड़ने से, घटाने से प्राप्त संख्या वास्तविक संख्या होती है। अब अगर वास्तविक संख्या है तो वास्तविक संख्या का वर्ग सदैव अऋणात्मक होना चाहिए। क्या होना चाहिए? अऋणात्मक होना चाहिए। ध्यान से सुनना, ठीक है, क्योंकि वास्तविक संख्याओं का वर्ग का वर्ग अऋणात्मक होता है। अऋणात्मक मतलब या तो वो धनात्मक होता है या शून्य होता है। और यहां पर बोला जा रहा है कि आपको ये जो वर्गों का योग है या तो ये शून्य है या ऋणात्मक है। तो हमने कहा देखो यार वर्ग है, वर्गों का योग करेंगे वो भी कभी शून्य तो नहीं आएगा, है ना, अगर वो या वो कभी ऋणात्मक तो नहीं आएगा। तो बोले ऋणात्मक नहीं आएगा तो शून्य ला दो, हमको चलेगा। अऋणात्मक में शून्य या धनात्मक होता है, तो अगर ऋणात्मक नहीं आएगा चलेगा, तो क्या मैं लिख सकता हूं कि यहां पर एपी माइनस बी का वर्ग plus B P minus C का वर्ग प्लस सी पी माइनस डी का वर्ग शून्य हो जाए बस, तभी संभव है, वरना ये चीज संभव ही नहीं है। ये अऋणात्मक मतलब या तो शून्य या धनात्मक, ये भी या तो शून्य या धनात्मक, ये भी या तो शून्य या धनात्मक। अब तीन संख्याएं जो या तो शून्य हो सकती है या धनात्मक हो सकती है, क्या उनका जोड़ कभी ऋणात्मक आ सकता? नहीं आ सकता, शून्य आ सकता है, तो अपन ने बोला शून्य। अब तीन अलग अलग संख्याएं हैं जिनका वर्ग है, वर्ग सदैव अऋणात्मक या शून्य होता है। अगर उनका जोड़ भी शून्य हो रहा है तो इसका मतलब यह है कि एपी माइनस बी ये संख्या भी शून्य होनी चाहिए, क्योंकि ये भी फिर से धनात्मक या शून्य हो सकती है, धनात्मक शून्य, धनात्मक शून्य, जोड़ शून्य कब आ सकता है? जब तीनों शून्य हो। इसका मतलब ये दूसरा साथ में बीपी माइनस सी बराबर शून्य और सीपी माइनस डी बराबर शून्य। अब देखो P बराबर B बटा A लिख जाएगा, यहां से, यहां से मिल जाएगा P बराबर C बटा B और यहां से P बराबर D बटा C। ठीक है क्या? अब ये भी P है, ये भी P है, ये भी P है, इन तीनों के मिलान से क्या आप कह सकते हैं कि B बटा A, C बटा B और D बटा C, मतलब B का A के साथ अनुपात, C का B के साथ अनुपात और D का C के साथ अनुपात बराबर है, जो कि P के बराबर है। तो अपन कह सकते हैं ना कि A, B, C, D एक गुणोत्तर श्रेणी में है। क्यों गुणोत्तर श्रेणी में है? क्योंकि दो क्रमागत संख्याओं का अनुपात B का A के साथ, C का B के साथ, D का C के साथ समान आ रहा है, जहां पर सर्वांतर जो या सर्वानुपात जो है वो P के बराबर है। सर्वानुपात P के बराबर है मतलब ये जो अनुपात है वो P के बराबर ही तो है, तो वही सर्वानुपात है। इस तरह से ये प्रश्न भी समाप्त होता हुआ। चलिए सर, तो आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न भी ऐसा ही कुछ है, उम्मीद है ये प्रश्न आपको समझ में आया होगा। फटाफट फटाफट नोट कर सकते हैं और हम आगे बढ़ सकते हैं। चलिए प्रश्न नंबर 24, यदि पी क्यू आर गुणोत्तर श्रेणी में है तथा समीकरणों इतना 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 का एक उभयनिष्ठ मूल है तो दर्शाइए कि ये संख्याएं गुणोत्तर श्रेणी में है। एक बार उभयनिष्ठ मूल वाली कहानी रट के देखो, पढ़ के देखो और कमेंट करके देखो ये जवाब, ये सवाल आपसे हुआ या नहीं हुआ। देखो पी क्यू आर गुणोत्तर श्रेणी में है, अगर हमको पहले ये बोला है तो हम एक काम करते हैं ना, सबसे पहले पी को तो पी लिखते हैं, क्यू को पी गुणा बीटा लिख लेते हैं, जहां पर बीटा जो है वो यूं मान के चलिए कि इस सब गुणोत्तर श्रेणी का सर्वानुपात है और आर को लिख सकते हैं P का बीटा में दो बार गुणा, है ना। ये पहला पद है, दूसरा पद, तीसरा पद है, पी क्यू आर गुणोत्तर श्रेणी में है। अब इस समीकरण को ध्यान से देखिए, पी एक्स का वर्ग हमने कहा ठीक है, दो क्यू एक्स हमने कहा ठीक है, प्लस are बराबर शून्य। इसका मतलब है, इसका मतलब यह कि मैं इसे ऐसे लिख सकता हूं कि P की जगह तो P लिखा, Q की जगह हमने दो P beta x और R की जगह P beta का वर्ग बराबर शून्य। हर पद में से आप P को बाहर निकाल सकते हैं, Q की जगह P beta और R की जगह P beta का वर्ग। अगर आपने P को बाहर निकाला तो x का वर्ग प्लस दो बीटा x plus beta का वर्ग आपको मिलेगा, और ये तो कभी शून्य नहीं हो सकता। अगर ये शून्य है तो इसका सीधा सीधा मतलब है यही शून्य है, दो बीटा x plus beta का वर्ग बराबर शून्य। यहां से मूल निकालने का एक सरल तरीका है कि इसे पूर्ण वर्ग बना दो। ये सीधा सीधा पूर्ण वर्ग है, x plus beta का वर्ग बराबर शून्य। अगर x plus beta का वर्ग बराबर शून्य है, इसका मतलब x बराबर बीटा होना चाहिए या x बराबर माइनस बीटा होना चाहिए, और माइनस बीटा ही इस समीकरण का इकलौता मूल है। इकलौता मूल है मतलब इस समीकरण का मूल जो है वो इकलौता यही है, माइनस बीटा। अब बीटा कैसे निकालोगे सर? बीटा का मतलब है दूसरे पद को पहले पद से भाग दे दो। अगर ये जीपी है तो दूसरे पद को पहले पद से भाग देने पे जीपी आ जाएगा। तो x का जो मान होना चाहिए वो होना चाहिए माइनस क्यू बटा पी। इकलौता मूल आया बस ये। और अगर ये इकलौता मूल है, अब आपको बोला है कि इन दोनों समीकरणों का मूल उभयनिष्ठ है। उभयनिष्ठ है मतलब कहने का कि इस समी चूंकि ये द्विघात समीकरण है, माना ऐसे जाता है कि इसके दो मूल होंगे, उन दोनों में से एक मूल ऐसा होगा जो इसका भी मूल होगा। जैसे मान लो इसका मूल अगर एक और दो है तो इसका मूल दो और तीन है, तो दो दोनों का उभयनिष्ठ है। पर प्रश्न में इसका तो एक ही मूल है, इस पूरी कहानी का जो मूल है वो क्या है, एक है। अगर इस पूरी कहानी का सिर्फ इकलौता एक मूल है तो वो तो इसका भी मूल होना चाहिए क्योंकि उभयनिष्ठ मूल है। तो क्या मैं लिख दूं, क्या मैं लिख दूं कि x बराबर माइनस क्यू बटा p समीकरण, कौन सा समीकरण, dx का वर्ग प्लस दो ई एक्स प्लस एफ बराबर जीरो का भी मूल है।
अगर इतना है तो आप x की जगह माइनस पी बटा क्यू रख, माइनस क्यू बटा पी रख दो इस समीकरण में, क्योंकि ये इसका भी मूल है, उभयनिष्ठ मूल का मतलब तो यही है। तो आइए कैलकुलेशन की तरफ बढ़ते हैं। D x की जगह माइनस क्यू बटा पी का वर्ग प्लस दो ई माइनस क्यू बटा पी प्लस एफ बराबर शून्य, ऐसा कुछ, ठीक है। तो अब इसे सरल करना, सरल करके कहना क्या है कि ये जो है वो समांतर श्रेणी में है, d बटा p, E बटा q और f बटा r, ठीक है। ट्राई करेंगे। इतना क्लियर है क्या? इतना क्लियर है। तो आपको यहां से मिलता है, क्या मिलता है, d और साथ में माइनस क्यू बटा पी का वर्ग, मतलब इसे लिख सकते हैं क्यू का वर्ग पी का वर्ग, d गुणा क्यू का वर्ग पी का वर्ग प्लस दो या प्लस की जगह माइनस, तो माइनस दो ई क्यू बटा पी प्लस एफ बराबर शून्य। ठीक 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 है, इतना अगर ठीक है तो ठीक है। उसके बाद आपको इससे सिद्ध करना है कि d बटा p, E बटा क्यू और एफ बटा आर। अब यहां पर आपको पी, क्यू और आर की आवश्यकता है। आर तो यहां पर खत्म हो गया था, आर कहीं भी प्रश्न में दिखा ही नहीं। यहां पर आर तो लाना पड़ेगा अगर समांतर श्रेणी में है तो। अगर तीन संख्याएं समांतर श्रेणी में है तो आपको यह सिद्ध करना है कि इसका डबल, किसका डबल, बीच वाले का, दो ई बटा क्यू बराबर होना चाहिए डी बटा पी प्लस एफ बटा आर के। ये हो जाए तो हमारा काम हो जाए, यही चाहिए हमको और कुछ भी नहीं चाहिए। तो देखो यार, प्रश्न में P बटा Q जो था वो बीटा के, या P माइनस पी बटा Q या P बटा Q जो है वो बीटा के बराबर है। तो अपन सबसे या पूरे जो सवाल में जहां जहां पर भी P बटा Q है उसे बीटा बीटा रख के थोड़ा सरल करने की कोशिश करते हैं, बस थोड़ा सरल लगेगा तो अच्छा भी लगेगा। तो ये मिला d beta का वर्ग माइनस दो ई बीटा प्लस एफ बराबर शून्य, है ना। या फिर मैं इसे ऐसा लिख देता हूं, दो ई बीटा बराबर डी बीटा का वर्ग प्लस एफ। इतना ठीक है, अगर कोई आपको समस्या नहीं है तो। हम एक काम करते हैं, पूरे समीकरण में बीटा से भाग दे देते हैं, और अगर हमारी इच्छा हो तो हम बीटा के वर्ग से भाग दे देते हैं, है ना। चाहो तो पहले बीटा से भाग दे के देख लो या बीटा के वर्ग से भाग दे के देख लो। बीटा के वर्ग से भाग देने में थोड़ी मुझे आ, मतलब अच्छा लगेगा क्योंकि क्यू आ जाएगा। मैंने पूरे समीकरण में बीटा के वर्ग से भाग दे दिया। अगर मैं पूरे समीकरण में या नहीं नहीं हम पूरे समीकरण में बीटा से भाग देंगे, हम देंगे बीटा से भाग। अगर बीटा से भाग देंगे तो ये मिलेगा दो ई बराबर d beta plus F बटा बीटा, यही मिलेगा, है ना। एक्चुअली क्या किया आपने, माइनस पी बटा क्यू को मूल माना था, रखा इसमें, और इसमें रखने के बाद ये जो माइनस या पी बटा क्यू है उसे बीटा मान लिया, क्योंकि हमने पी बटा क्यू को तो बीटा लिखा ही था, तो उससे थोड़ा समीकरण सरल दिख गया और कुछ नहीं। अब जहां जहां पर बीटा है वहां वहां आपको पी बटा क्यू रखने में कोई समस्या नहीं है, नहीं है तो रख दो। तो क्या दो ई बराबर डी गुणा पी बटा क्यू प्लस एफ गुणा पी बटा क्यू होना चाहिए, होना चाहिए, यही होना चाहिए और कुछ नहीं होना चाहिए। पी बटा क्यू होना चाहिए बीटा की जगह पर। अब दूसरा वाला जो काम है, यहां पर आपको आर चाहिए, क्या चाहिए, आर। तो वो जो बीटा है ना उसे आर के रूप में लिखने की कोशिश करो, बीटा को आर के रूप में लिखने की कोशिश करो, क्या आएगा वो देखो। तो बड़ा सिंपल है, देखो अगर बीटा पहला पद बटा दूसरा पद था तो वही बीटा तीसरा पद बटा दूसरा पद भी होना चाहिए। अरे P Q और R आपने लिखा था ना कि P जो है अगर वो P के बराबर है, अगर इस समांतर या गुणोत्तर श्रेणी का पहला पद P है, दूसरा पद Q है, वो R beta है, और तीसरा जो पद है R या वो P गुणा बीटा है, Q जो है वो P गुणा बीटा बीटा और ये P गुणा बीटा का वर्ग। जीपी है ना, जीपी में क्या होता है, संख्या गुणा होती जाती है। तो ये वाले बीटा को तो आपने यहां से लिख दिया बीटा बराबर Q बटा P, और ये जो बीटा है अगर यहां से लिखने की कोशिश करोगे तो ये बीटा R बटा Q भी लिखा जा सकता है। तो इस बीटा की जगह आप R बटा Q लिख सकते हैं, और ये वाले बीटा की जगह Q बटा P लिखेंगे, P बटा Q नहीं, क्या लिखेंगे, Q बटा P, बस इतना है। अब क्या करो, Q को ऊपर भेज दो, तो दो E बराबर D Q P plus F Q R. इतना क्लियर है। हमने क्या किया है, एक बीटा को तो इन दोनों की मदद से लिख दिया, इस वाले बीटा को इन दोनों की मदद से लिखा। क्यों? क्योंकि यहां पर मुझे f के बटे में r चाहिए था, सवाल की दरकार यही है कि f के बटे में r होना चाहिए, ठीक। तो अब यहां से अगर q को बाहर निकाल दोगे तो ये बचेगा दो ई क्यू डी बटा p plus F बटा आर। अब अगर मैं Q से भाग दे दूं तो दो ई बटा Q बराबर D बटा P F बटा आर, और आपका जो प्रश्न है वो हल हो चुका है कि E बटा Q का डबल D बटा P plus F बटा आर के योग के बराबर है। अतः D बटा Q या D बटा P, E बटा Q और F बटा R GP या AP में है। AP मतलब समांतर श्रेणी में है। That's it. इसका डबल इन दोनों के योग के बराबर, तो ये, ये और ये तीनों संख्याएं समांतर श्रेणी में होनी चाहिए। तो इस तरह से विविध प्रश्नावली के या विविध उदाहरण के प्रश्न आपको दिख गए होंगे। बहुत खतरनाक होते हैं, ये बात सही है, लेकिन कॉन्सेप्ट को बहुत अच्छे से हम डील कर सकते हैं विविध उदाहरण में। प्रश्न नंबर 24, उदाहरण नंबर 24 समाप्त। अगर आप इन वीडियोस को Magnet Brains Hindi के यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो वहां पर आपको ये सारे वीडियो सिस्टमेटिकली मिल जाएंगे। अगर फिर भी वहां आपको इन वीडियोस को देखने में दिक्कत होती है तो www.magnetbrains पर जाइए और उसके बाद आपको वहां पर कक्षा ग्यारहवीं में सीबीएसई हिंदी माध्यम का चयन करना है। उसके बाद आपको गणित विषय दिखेगा, बहुत सारे अध्यायों के नाम दिखेंगे, किसी भी एक अध्याय पे क्लिक करेंगे तो उससे रिलेटेड आपको सारे वीडियो मिल जाएंगे। जिस वीडियो को क्लिक करेंगे वो ऐसे चलना शुरू हो जाएगा, बस इतनी सी बात है। चलिए, तो आज की कहानी यही। बाकी आपको पता है कि मैग्नेट ब्रेन्स आप सभी विद्यार्थियों को, चाहे वो किसी भी बोर्ड से हो, छठी से लेकर बारहवीं तक, चाहे वो किसी भी कक्षा में हो, सारे विषय, सारे सब्जेक्ट, हर सवाल, हर कॉन्सेप्ट पूरी तरह से मुफ्त पढ़ाता है। इसके लिए किसी भी व्यक्ति को कोई भी चार्ज देने की आवश्यकता यहाँ पर नहीं होती है। तो आप बस इसका प्रयोग, मतलब इसका फायदा उठाइए। इस चैनल को शेयर कीजिए दोस्तों के साथ, चैनल को आप भी सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ वीडियोस को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हैं आप सभी के साथ अगले लेक्चर में, तब तक आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।